प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो 8 जुलाई के आसपास जो हैं वो मॉस्को में होंगे रूस की यात्रा पर। मज़े की बात यह है कि रूस की ये यात्रा जो है वो आ, पहली जो है द्विपक्षीय यात्रा होगी भारत के नेता की आ, जो विदेश में वो जाएँगे। इसके पहले वो इटली गए थे, लेकिन इटली में जो है बहुपक्षीय वार्ता थी, वहाँ पर जो है वो इटली के निमंत्रण में जी सेवन में शामिल होने के लिए गए थे। जो कहने की बात है वो ये कि भारत के प्रधानमंत्री जो हैं वो खुद होकर के रूस जा रहे हैं और वहाँ पर वो व्लादिमीर पुतिन से मिलेंगे और ये माना जा रहा है कि शिखर सम्मेलन जो है दोनों के बीच में होगा। और इसमें अभी तक जो बात निकल के आ रही है वो ये कि भारत और रूस के बीच में ज़ाहिर सी बात है कि व्यापार को बढ़ाने के लिए और और रिश्तों को और मज़बूत करने के लिए और दोनों देशों में जो है जो हाई टेक्नोलॉजी है, जो बहुत ही बहुत ही जो हर देश दूसरे देश के साथ सीक्रेट जो शेयर नहीं करता है हाई टेक्नोलॉजी में भी जो है काफ़ी काम होता रहा है। और इसलिए जो है उस पर भी जो है कोई बड़ी आ, कोई बड़े कोई बड़ी डील हो सकती है। इसके अलावा जो है जो सबसे बड़ी बात जो समझ में आती है वो ये है कि भारत को फ़िलहाल साफ़ और सतत ऊर्जा की ज़रूरत है। तो इसलिए जो है कोई बड़ी परमाणु डील यानी कोई बड़ी न्यूक्लियर डील हो सकती है। रू, रूस के पास जो है न्यूक्लियर डील न्यूक्लियर फ़ील्ड में जो है काफ़ी एक्सपर्टीज है और उनके जो है कुछ न्यूक्लियर प्लांट्स जो है वो फ्लोटिंग है। यानी वो जहाज़ पर जो है न्यूक्लियर प्लांट बना करके भी जो है वो उस उसको यहाँ वहाँ ले जा करके और कुछ इंडस्ट्रियल क्लस्टर में जो है बिजली मुहैया कराना ये भी कर सकते हैं। तो ये एक तात्कालिक ज़रूरत होगी भारत की, क्योंकि भारत को जो है वो साफ़ और सतत ऊर्जा की ज़रूरत है। रूसी मीडिया में भी हाल में जो है भारत को लेकर के काफ़ी कुछ छप रहा है और लगातार इस बात को जो है रूसी मीडिया हाईलाइट कर रहा है कि दुनिया भर में ये तो छपता है कि भारत जो है वो रू, रूस से बहुत तेल खरीद रहा है, भारत जो है बहुत ज़्यादा कुछ खरीद रहा है, लेकिन रूस क्या खरीद रहा है भारत से, है ना, क्योंकि एक तरफा नहीं होना चाहिए व्यापार। तो इसलिए जो है वो जो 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 रूस है, रूसी मीडिया है, रूसी मीडिया के थ्रू रूसी सरकार जो है वो इस बात को प्रचारित कर रही है कि रूस भी जो है वो लगातार जो है कई सप्लाईज को जो है वो भारत से सोर्स कर रहा है और भारत से जो है खरीद बढ़ती जा रही है। हालाँकि ये उतने लेवल पर नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि जो तेल और भारत जैसा बड़ा देश जब तेल खरीदता है तो बहुत बड़े पैमाने पर खरीदता है और तो दोनों की बराबरी तो नहीं हो सकती, लेकिन हाँ, लेकिन यह है कि सतत प्रयास है दोनों तरफ़ से और इसमें इस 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 यात्रा में जो है कोई बहुत बड़ी डील हो सकती है। लेकिन ये वीडियो बनाने का मकसद जो है भारत रूस के आपसी संबंधों पर बात करना नहीं है। मुद्दा ये है कि जो संदर्भ है, जो कॉन्टेक्स्ट है, उसको हम देखें। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी हाल में जो है कांग्रेस का, यूएस कांग्रेस का जो है बड़ा डेलीगेशन आया, उसने तिब्बत पर आकर के जो भी बात कही वो कही और उसके बाद जो है <clears throat> वो लोग दिल्ली में आए, दिल्ली में आकर के प्रधानमंत्री से मिले, विदेश मंत्री से मिले, जो अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं वो यहाँ पर आए हुए थे भारत में और और उसके बाद में जो है जो डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ़ स्टेट हैं मेरे ख्याल से कर्ट कैम्बल उनका नाम है, वो भी आए हुए थे और जो है जो बहुत ही initiative on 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 emerging technologies जो है, क्रिटिकल एंड एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज जो बहुत ही खुफिया तरीके की टेक्नोलॉजीज हैं, जो ऐसी टेक्नोलॉजीज है जिन पर की बहुत ज़्यादा देशों का जो है पकड़ नहीं है, उस पर जो है दोनों देश काम कर रहे हैं, अमेरिका और भारत। अब अमेरिका और भारत के बीच में इतने नज़दीकी और इतने उच्चतम स्तर पर जब वार्ता हुई है, उसके कुछ ही दिन के बाद जो है भारत का प्रधानमंत्री का रूस यात्रा करना, है ना, कहीं ना कहीं एक बड़ा संदेश देता है। इसको हमको समझना होगा। इसको इस तरह समझना होगा कि अभी हाल में जो मेरी जानकारी है, जो मुझे समझ में आया, वो ये कि अभी हाल में जो है रूसी राष्ट्रपति जो हैं वो उत्तर कोरिया गए थे और उत्तर कोरिया जो है वो गए थे और वहाँ पर जो है एक साझा सुरक्षा का कोई एक अग्रीमेंट भी जो है दोनों ने साइन किया है, माने रूस और उत्तर कोरिया। तो अगर उत्तर कोरिया पे हमला होता है तो रूस मदद को आएगा, ये समझ बन रही है। उसके डिटेल्स सामने नहीं आए हैं, लेकिन समझ यही बन रही है या जो मतलब जो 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 प्रोजेक्शन है वो यही है कि दोनों देश एक दूसरे की मदद को आएँगे अगर उन पर हमला होता है तो। दूसरी बात यह कही जा रही है कि उत्तर कोरिया बेहद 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 गरीब देश है और वहाँ के लोगों को अगर पैसा मिलता है और वहाँ के सरकार को अगर पैसा मिलता है तो वो अपने लोगों को यूक्रेन मोर्चे पर जो है लड़ने के लिए भेज सकती है। ये भी एक बड़ी बड़ी चिंता की बात होगी अमेरिका के लिए और पश्चिमी देशों के लिए। दूसरी तीसरी बात यह है कि जो रूसी टेक्नोलॉजी है, चाहे वो मिसाइल के मामले में हो, चाहे वो पनडुब्बी के मामले में हो, चाहे वो रॉकेट के मामले में हो, चाहे वो कई प्रकार के जो रक्षा रक्षा तकनीक है, वो जो है वो उत्तर कोरिया के हाथ लग सकता है या उत्तर कोरिया की मदद करने को जो है रूस तैयार हो सकता है। तो इस पूरे परिप्रेक्ष्य में जो है उत्तर कोरिया का मज़बूत होना, उत्तर कोरिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उत्तर कोरिया पर आप कितने प्रतिबंध लगा दें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है आज तक। और डोनाल्ड ट्रंप के के कार्यकाल में जो है उन्होंने उत्तर कोरिया के तानाशाह से जो है मुलाकात भी की थी और किसी हद तक जो है मतलब ये बात चल रही थी कि संभवतः कोई ना कोई एक इनको वापस जो है प्रतिबंधों से हटा करके जो है मेन स्ट्रीम में लाया जाए और बदले में उत्तर कोरिया क्या क्या वादा करता है, क्या वो अपने यहाँ पर आने जाने देता है कि नहीं देता है, वो सब चीज़ें जो है वो देखने वाली थी। लेकिन वो तो खैर बात आगे चल नहीं पाई क्योंकि ट्रंप का जो है कार्यकाल खत्म हो गया और वो दोबारा जीत नहीं पाए। तो <clears throat> जो बात निकल के आती है वो ये कि उत्तर कोरिया जाना जो है रूसी राष्ट्रपति का, रूसी राष्ट्रपति का, रूसी राष्ट्रपति पुतिन का जो है उत्तर कोरिया जाना जो है ये पूरे पश्चिमी देशों में जो है हड़कंप मच गया है। और जो है ये ये बहुत ही चिंताजनक है उनके लिए क्योंकि उत्तर कोरिया को अगर उत्तर कोरिया अभी भी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है दक्षिण कोरिया को और जापान को और ताइवान को और वो बिल्कुल चीन का चीन का बिल्कुल वो एक कॉलोनी माना जाता है। और अभी भी जो है वो अमेरिका को चाहे वो किसी से डरता नहीं है क्योंकि उसके पास खोने को कुछ नहीं है और इसलिए जो है वो बहुत ज़्यादा एडवेंचरस हो जाता है और उसको संभालना मुश्किल है और अगर रूसी तकनीक वहाँ पहुँचने लगी, अगर रूसी मदद वहाँ पहुँचने लगी और अगर जो है क्योंकि तो जो उत्तर कोरिया का तानाशाह है उसको सैन्य तकनीक के सिवा और कुछ नहीं चाहिए। उसको कोई गेहूँ, चावल और इसकी इसकी ज़रूरत नहीं है, उसको अपनी आबादी को ज़्यादा चिंता नहीं है। वो सब उसके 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 एजेंडे में है ही नहीं। तो उस यात्रा से लौटते ही जो है ये ये तय होना कि भारत के प्रधानमंत्री जो है वो खुद जा करके जो है रूसी राष्ट्रपति से मिलेंगे शिखर सम्मेलन में। आ, ये भी जानना दिलचस्प है कि भारत के प्रधानमंत्री जो हैं वो पिछली दफ़ा मॉस्को तकरीबन 2019 में गए थे। तो पाँच साल का जो है अंतर आ गया है। इस बीच में एक बार मेरे ख्याल से व्लादिवोस्तोक गए थे, वो भी किसी आ, किसी इकोनॉमिक समिट में गए थे। तो पाँच साल के बाद जो है भारत के प्रधानमंत्री का खुद से जो है मॉस्को जाना और उसके बाद में जो है आ, आ, अमेरिकी डेलीगेशन का भारत में आना और उसके कुछ ही दिन बाद जो है इस यात्रा का अनाउंस होना, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अमेरिका बहुत ज़्यादा चिंतित है और वो भारत के ज़रिए अपनी बात, अपनी चिंताओं को पहुंचाना चाहता है मॉस्को। वो चाहता है कि भारत के साथ अगर कोई बड़ी डील करके अगर कुछ राहत मिले मॉस्को को तो वो ज़रूर ले ले, लेकिन उत्तर कोरिया वाला जो एंगल है उसको ठंडा रहने दे। ये संभव है, पूरी तरह संभव है कि अमेरिका जो है वो कहीं ना कहीं आ, आ, ये संदेश देना चाहता हो कि उत्तर कोरिया वाले एंगल को ठंडा रखो और भारत के साथ कोई बड़ी डील कर लो, आपको पैसे चाहिए पैसे मिल जाएँगे, क्योंकि भारत से जब डील करेंगे तो पैसे मिलेंगे ही उनको। और जो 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 भी उनकी आवश्यकताएँ हैं, अगर यूक्रेन मोर्चे पर भी कुछ हमको देखना होगा क्योंकि यूक्रेन मोर्चे पर अगर ठंडाई पड़ती है, अगर यूक्रेन मोर्चे पर रूस की शिकायतें कम होती हैं, अगर यूक्रेन मोर्चे पर जो है पश्चिमी मदद कम होती है या पश्चिमी मदद जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती नहीं है, तो ये माना जाना चाहिए कि भारत के ज़रिए जो है रूस को संदेश दिया गया है कि उत्तर कोरिया वाला मामला ठंडा रखो और जो भी आपको डील करनी है वो भारत से करके जो है आपको जो पैसे रुपए की कमी है वो आप पूरी करो और पश्चिमी देश जो है वो इस बारे में कुछ कहेंगे नहीं, पश्चिमी देश जो है रूटीन बयानबाजी करके चुप हो जाएँगे। जो दूसरी बात है वो ये कि सिर्फ़ रूस ही नहीं जा रहे हैं, भारतीय प्रधानमंत्री जो हैं वो इसके बाद ऑस्ट्रिया भी जा रहे हैं। ऑस्ट्रिया जो है यूरोप में है और जो सबसे जो जो सबसे ज़्यादा जो इसमें नोट करने वाली बात है वो ये कि ऑस्ट्रिया जो है एक नॉन नेटो देश है। यूरोप में रहते हुए भी वो नेटो में शामिल नहीं हुआ है, है ना? तो और वो रूस के साथ अच्छे संबंध रखना चाहता है, लेकिन उसने यूक्रेन के में जो घुसपैठ हुई जब यूक्रेन में जो लड़ाई शुरू हुई, उसके बाद उसने रूस का जो है आलोचना ज़रूर की थी और वो चाहता है कि युद्ध बंद हो, लेकिन ये ज़रूर है कि उसने आर्थिक जो सहयोग है, आर्थिक जो आदान प्रदान है, उसने बंद नहीं किया है। ये बताया जा रहा है कि भारतीय प्रधानमंत्री जो हैं वो ऑस्ट्रिया में जा करके जो हैं हाईटेक के और और स्टार्टअप्स के मुद्दे पर जो हैं वो <clears throat> वो जो है वो वहाँ पर जो है कोई कोई डील हो सकती है, वहाँ पर जो है कोई समझ बन सकती है कि ऑस्ट्रिया और भारत जो है सीधे तौर पर जो है हाईटेक और स्टार्टअप्स में जो है वो निवेश करेंगे और दोनों जो है साझा रूप में इसमें काम करेंगे। अब इसमें दो और दो चार जोड़ने वाली बात है कि आप ये देखें कि ऑस्ट्रिया का रूस के साथ आर्थिक लेन देन है और सामान्य गतिविधि चल रही है और उसके बाद में भारत जो है वो ऑस्ट्रिया जाकर के जो है वो स्टार्टअप्स और बिग टेक और सारी चीज़ों पर जो है काम शुरू करेगा अगर, तो इसका मतलब ये होता है कि रूस को भी फ़ायदा होगा ही उसमें या रूस भी वहाँ पर निवेश कर ही सकता है, है ना? तो सीधे तौर पर रूस में निवेश ना करके जो है, जो बिग टेक है उसमें ऑस्ट्रिया में निवेश करके जो है और और रूस को जो है इसमें तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय प्रधानमंत्री की जो अभी अभी यात्रा होने वाली है मॉस्को, वो भारत और रूस के संबंधों को मज़बूत करेगी निश्चित तौर पर, लेकिन पश्चिमी देशों में जो हड़कंप मचा हुआ है और जो जापान और उत्तर कोरिया और बाकी देशों में हड़कंप मचा हुआ है कि अगर रूसी तकनीक और रूसी मिसाइल और रूसी रॉकेट अगर यहाँ उत्तर कोरिया पहुँचने लगे तो फिर उनके लिए जीना मुश्किल हो जाएगा। सारी इकोनॉमिक जो एक्टिविटी है, सारी जो आर्थिक गतिविधि है जो समुद्री रास्ते से होती है, उस पर बहुत ज़्यादा खतरा बढ़ जाएगा, है ना? अगर अगर ये माना जाए कि कभी भी जो है उत्तर कोरिया मिसाइल फायर करता है, टेस्ट फायर करता है और वो कितनी दूर जाके गिरेगा। कई बार ऐसा हो चुका है पिछले पिछले सालों में कि उत्तर कोरिया ने कोई मिसाइल टेस्ट की है और वो बिल्कुल जापान के नज़दीक गिरा है या उत्तर या दक्षिण कोरिया के नज़दीक गिरा है। तो और वो ज़्यादा अनाउंस भी नहीं करता है, वो ज़्यादा नियमों को फॉलो भी नहीं करता है। तो इसलिए उत्तर कोरिया वाला जो एंगल है, मुझे लगता है कि रूस ने जो है बिल्कुल घंटी बजा दी है।
पश्चिमी देशों में कि अब बहुत ज़्यादा बात आगे बढ़ चुकी है। अगर आप हमारा नुकसान करना नहीं छोड़ेंगे तो हम भी जो है उत्तर कोरिया और ईरान को जो है वो पूरी तरह से सशक्त कर देंगे। तो इसलिए इस मुद्दे को देखते हुए जो है मुझे ये लगता है कि भारतीय प्रधानमंत्री का वहाँ जाना रूस में वो द्विपक्षीय वार्ता तो है ही, लेकिन कहीं ना कहीं जो है रूस को इस बात के लिए मनाने की बात भी होगी कि पश्चिमी देशों को काफ़ी खतरा महसूस हो रहा है और इसलिए उनके, उनका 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 उसका निराकरण किया जाए और बदले में जो है, जो जो रूस को जो कुछ मिलना है वो मिलेगा। इसकी भी कहीं ना कहीं संभावना हो सकती है।